जम्मू-कश्मीर के पुलवामा में आतंकियों से लोहा लेते हुए शहीद हुए उत्तराखंड के लाल राहुल रैंसवाल का पार्थिव शरीर चंपावत पहुंचा...जहां पहले शहीद के पार्थिव शरीर को एसएसबी की पंचम वाहिनी में रखा गया। उसके बाद श्रद्धांजलि देने के बाद उनके पार्थिव शरीर को उनके कनलगांव स्थित आवास पर ले जाया गया। इस दौरान शहीद की अंतिम यात्रा के लिए हजारों की संख्या में लोग इकट्ठा हुए। इसके बाद अंतिम यात्रा निकाली गई। शहीद के अंतिम दर्शन के लिए जनसैलाब उमड़ पड़ा। इस दौरान हर किसी की आंखें नम दिखाई दी। हर कोई शहीद की शहादत पर गर्व कर रहा है। 25 साल के राहुल रैंसवाल की शहादत से लोगों में भावनाओं का उफान उमड़ रहा है। युवाओं ने तिरंगे के साथ जुलूस निकालकर पुलवामा के शहीद राहुल को याद किया। उसके बाद डिप्टेश्वर घाट पर सैन्य सम्मान के साथ शहीद का अंतिम संस्कार किया गया। बता दें कि नेपाल सीमा से लगे तल्ला देश के रियासी बमन गांव के फौजी राहुल रैंसवाल मंगलवार को पुलवामा में आतंकियों से मुठभेड़ में शहीद हो गए थे। राहुल पर एक मकान में महिला के पीछे छिपे आतंकी ने घात लगाकर हमला किया था। जवान की शहीद होने की खबर मिलते ही परिवार में कोहराम मच गया। पंजाब केसरी टीवी के लिए चंपावत से हरीश पांडे की रिपोर्ट।